सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। जी दीदी, आप सभी का हमें बहुत सारा प्यार मिल रहा है, इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। आशा करती हूँ कि आप सभी इसी तरह हमारे लिए प्यार बनाए रखेंगे और मैं भी दीदी आपके लिए नए नए रोजगार, नए नए योजनाओं के बारे में जानकारियाँ लाती रहूँगी। जी हाँ दीदी, स्वयं सहायता से रिलेटेड जो भी नई जानकारियाँ हैं, नई योजनाएँ हैं, उसके बाद रे में मैं आपको अवगत कराती रहूँगी। तो आप सभी से भी रिक्वेस्ट है, निवेदन है दीदी कि आप लोग समूह को अच्छे से चलाइए, पांच सूत्र का पालन करते रहिए। जी दीदी, पांच सूत्र कौन से हैं? साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा। जी हाँ, आपको बता दूं आंतरिक उधार मतलब होता क्या? आंतरिक उधार मतलब ऋण दीजिए और ऋण वापस, चौथा है समय से ऋण वापस भी कर लीजिए और लिख भी दीजिए। जी हाँ, अगर इन पांच सूत्रों का आप पालन करेंगी तो आपकी एसएचजी नंबर वन हो जाएगा। जी हाँ, नंबर वन एसएचजी हो जाएगा। आपको कोई भी रोजगार लेने से नहीं रोक सकता और ना ही ऋण लेने से रोक सकता है। आप ज़्यादा से ज़्यादा ऋण प्राप्त कर सकती हैं और अपने घर में रोजगार बढ़ा सकती हैं, क्योंकि दीदी बिना पैसे से कोई रोजगार नहीं होता है। जब तक आप कोई पैसा नहीं आएगा तो आप कोई काम नहीं कर सकेंगी, लेकिन अपने समूह में ज़्यादा से ज़्यादा ऋण लेकर रोजगार कर सकती हैं। जी हाँ, व्यापार रोजगार कर सकती हैं। एक तरफ सरकार जहाँ समूहों के लिए काफ़ी लोन दे रही है, वहीं दूसरी तरफ जी हाँ प्रधानमंत्री रोजगार योजना चलाया जा रहा है। जी हाँ, पच्चीस हज़ार से एक लाख तक पंद्रह दशमलव पाँच प्रतिशत ब्याज दर, बेरोजगारों को मिलेगा रोजगार। जी हाँ, दस लाख दे रही है मोदी सरकार। आप लोग से निवेदन है, आप लोग भी इसमें भाग लीजिए और लोन लेकर व्यापार बिजनेस जो भी स्टार्ट करना हो आप कर सकते हैं। प्रधानमंत्री रोजगार योजना के अंतर्गत भारत सरकार हमारे देश के बेरोजगार युवाओं को स्वयं का रोजगार शुरू करने के लिए, जी हाँ, स्वयं का रोजगार शुरू करने के लिए सुनहरा अवसर प्रदान कर रही है। हमारे देश के बेरोजगार युवा जो अपना खुद का रोजगार शुरू करना चाहते हैं, वो इच्छुक लाभार्थी प्रधानमंत्री रोजगार योजना का लाभ उठा सकते हैं। दीदी जी, आज हम आपको अपने इस वीडियो में प्रधानमंत्री रोजगार योजना 2021 के बारे में सभी जानकारी जैसे पंजीकरण प्रक्रिया, दस्तावेज, पात्रता तथा आवेदन आदि प्रदान करने जा रहे हैं।
पीएम रोजगार योजना 2021 का उद्देश्य। पीएम रोजगार योजना 2021 के अंतर्गत ब्याज दरें प्रधानमंत्री रोजगार योजना 2021 के अंतर्गत कितना मिल सकता है लोन? जी हाँ, आपको जानकारी होना चाहिए कितना मिल सकता है लोन। पीएम रोजगार योजना के तहत लगने वाले उद्योग, जी हाँ, प्रधानमंत्री रोजगार योजना 2021 के मुख्य तथ्य। प्रधानमंत्री रोजगार योजना 2021 के लिए जरूरी दस्तावेज पात्रता। प्रधानमंत्री रोजगार योजना 2021 के लिए आवेदन कैसे करें? प्रधानमंत्री रोजगार योजना 2021 इस योजना के अंतर्गत देश के बेरोजगार युवाओं को कम ब्याज दर स्वयं का व्यवसाय शुरू करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा विभिन्न बैंकों के माध्यम से ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। इस योजना के तहत आवेदन करने के लिए लाभार्थियों की आयु 18 से 35 वर्ष होनी चाहिए। प्रधानमंत्री रोजगार योजना के अंतर्गत आवेदन करने वाले लाभार्थियों द्वारा शुरू किए जाने वाले रोजगार की कुल लागत दो लाख रुपए तक होनी चाहिए। जो लोग स्वयं का व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं परंतु आर्थिक स्थिति कमजोर होने के कारण शुरू नहीं कर पाते, वह बेरोजगार युवा इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। देश के आर्थिक रूप से कमजोर बेरोजगार युवा जिसके जिनके परिवार की वार्षिक आय सभी स्रोतों को मिलाकर चालीस हजार रुपये तक है, वही बेरोजगार युवा P M R Y loan के जरिए 2021 के अंतर्गत आवेदन कर सकते हैं। देश के आर्थिक रूप से कमजोर बेरोजगार युवाओं को सरकार 10 से 15 दिन का निःशुल्क प्रशिक्षण भी देगी, जिससे युवा स्वयं के व्यवसाय को सकुशल चला सके। भारत सरकार ने देश की बढ़ती बेरोजगारी को दूर करने के लिए पी एम आर वाई 2020 को शुरू किया है। इस योजना के तहत मुख्य रूप से अनुसूचित जाति एससी, अनुसूचित जन जाति एसटी तथा महिला वर्ग और पिछड़ा वर्ग ओबीसी को आरक्षण दिया गया है। प्रधानमंत्री रोजगार योजना 2021 का पैरामीटर विवरण, आयु 18 से 35 वर्ष, शैक्षिक योग्यता न्यूनतम आठवीं कक्षा पास होना चाहिए, ब्याज दर सामान्य दर बैंक द्वारा निर्धारित। ऋण वापसी का समय तीन से लेकर सात साल तक। समय समाप्त होने के बाद पारिवारिक आय परिवार की वार्षिक आय चालीस हज़ार से अधिक नहीं होनी चाहिए। निवास लाभार्थी का स्थायी निवास कम से कम तीन वर्ष पुराना होना चाहिए। लोन डिफॉल्टर किसी भी बैंक का लोन डिफॉल्टर नहीं होना चाहिए। सब्सिडी और मार्जिन मनी आरक्षण। पीएम रोजगार योजना 2021 का उद्देश्य। प्रधानमंत्री रोजगार योजना का मुख्य उद्देश्य देश के बेरोजगार युवाओं को खुद का कारोबार आरंभ करने के लिए कम ब्याज दर पर बैंकों द्वारा ऋण उपलब्ध कराकर आर्थिक सहायता प्रदान करना है और देश में बढ़ रही बेरोजगारी को कम करना है। इस योजना के ज़रिए देश के शिक्षित बेरोजगार युवाओं को उन्नति की ओर ले जाना है। प्रधानमंत्री रोजगार योजना के ज़रिए देश के बेरोजगार युवाओं को आत्मनिर्भर बनाना है। प्रधानमंत्री रोजगार योजना 2021 के अंतर्गत बेरोजगार युवाओं तथा युवतियों को अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए प्रोत्साहित करना है। प्रधानमंत्री पीएम रोजगार योजना 2021 के अंतर्गत ब्याज दरें इस योजना के अंतर्गत सरकार द्वारा अलग अलग राशि पर अलग अलग ब्याज दरें वसूल की जाएगी, जिसका निर्देश रिजर्व बैंक द्वारा समय समय पर जारी किया जाएगा। मौजूदा निर्देश के अनुसार यदि आप प्रधानमंत्री रोजगार योजना के अंतर्गत लोन लेते हैं तो आपको पच्चीस हज़ार पर बारह प्रतिशत ब्याज देना होगा। पच्चीस हज़ार से एक लाख तक पंद्रह दशमलव पाँच प्रतिशत ब्याज देना होगा और जैसे जैसे लोन की राशि बढ़ती जाएगी वैसे वैसे ब्याज दर भी बढ़ती जाएगी। जी हाँ, प्रधानमंत्री रोजगार योजना 2021 के अंतर्गत कितना मिल सकता है लोन? जी हाँ, प्रधानमंत्री रोजगार योजना 2021 के अंतर्गत अलग अलग क्षेत्रों के लिए अलग अलग लोन की सीमा तय की गई है। इस योजना के अंतर्गत उद्योग क्षेत्र के लिए अधिकतम दो लाख रुपए की रकम तय की गई है और कारोबार क्षेत्र में के लिए अधिकतम एक लाख की रकम तय की गई है तथा कार्यकारी पूंजी के लिए अधिकतम दस लाख की रकम तय की गई है। तो आज के वीडियो में दीदी बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दें। आप सभी से अनुरोध है कि आप लोग एस जी जी हाँ, स्वयं सहायता समूह को अच्छे से चलाइए और बैठक कीजिए। आप लोग दीदी सीसीएल के द्वारा बैंक से ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेकर आगे बढ़िए, गरीबी को हटाइए। गरीबी तो मानिए बहुत ही सख्त होती है, जो जल्दी हटती नहीं है, लेकिन आपका हमारा प्रयास यही रहेगा कि इसको हटाना है। किस प्रकार? रोजगार करके। जी हाँ, आय अगर हम जब तक नहीं सृजन करेंगे तब तक गरीबी नहीं दूर होगी। तो कोशिश करिए आय को बढ़ाने के लिए। जी हाँ दीदी, हम आपके साथ हैं। आपको कोई भी समूह में दिक्कत हो रही है तो हमें कॉल कर सकती हैं। जी हाँ, हमारा मोबाइल नंबर लिख लीजिए, six three eight seven eight seven seven six six two. जी हाँ, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर, मोबाइल नंबर दोनों है, आप इसको नोट कर लीजिए। और दीदी आप सभी से निवेदन है कि हमारे चैनल को पहले सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए। जी हाँ, अगर आप सब्सक्राइब कर लेती हैं तो हमारे द्वारा बनाई गई योजनाओं के बारे में आपको अवगत हो जाएगा। जी हाँ, जो सरकार द्वारा योजनाएं चलाई जा रही हैं स्वयं सहायता से रिलेटेड, जी हाँ, जो योजनाएं चल रही हैं, जो योजना आने वाली हैं, उसके बारे में डिटेल से जानकारी आपको मैं दूंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही दीदी, धन्यवाद।